Hello friend, welcome my YouTube channel. कैसे हैं आप सभी? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज है देव पूर्णिमा और आज गुनगुन की और गुनगुन के पापा की छुट्टी है, तो सारे लोग घर में ही हैं, तो इसलिए मैंने सोचा कुछ हल्का फुल्का सा मैं बनाती हूँ। तो यहाँ पे मैं बना रही थी इडली सांभर। इडली के लिए मैंने सूजी रात को ही गला के रख दी थी ताकि सूजी जो है वो अच्छे से फूल जाए। और अभी मैं बना रही हूँ सांभर। चावल की इडली मैं नहीं बनाती, उसमें बहुत ज़्यादा झंझट रहता है, उतना टाइम मेरे पास में होता नहीं है, तो मैं तो कुछ ऐसा देखती हूँ जो झटपट से बन जाए। तो यहाँ पे मैंने कुकर में सांभर बनने के लिए रख दिया है। जैसे ही सांभर बन गया था तो मैंने यहाँ पे इडली भी बना ली थी और चटनी भी बनाई थी मैंने टमाटर वाली, इडली के साथ में जो बनाते हैं वही। तो देखिए यहाँ पे मेरा सांभर रेडी है, इडली रेडी है, चटनी रेडी है, तो फटाफट से सर्व करते हैं। तो ये हो गया हमारा टेस्टी सा सांभर और ये हो गई टेस्टी सी चटनी। चटनी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, ये चटनी तो मैं हमेशा ही बना के रखती हूँ। अभी कुछ टाइम से नहीं बना रही थी क्योंकि टमाटर सौ रुपये किलो हो गए थे भाई हमारे यहाँ पे, बट अभी तो साठ रुपये किलो हो गए, तो फिर दोबारा से मैंने बनाना स्टार्ट कर दिया है। तो मैंने अपने लिए इडली को फ्राई कर लिया था थोड़ी सी राई और कड़ी पत्ता डाल के। और आज ना हमारा बेड और ड्रेसिंग भी आ गई थी। संडे को हम ऑर्डर दे के आए थे, तो आज सुबह सुबह अंकल का फ़ोन आ गया था कि आपका बेड और ड्रेसिंग रेडी हो गई है, मंगा लो। तो फिर हमें बोल दिया था कि जब रेडी हो गया तो भेज ही दो आप। तो यहाँ पे ड्रेसिंग आ गई है, बेड का भी सामान आ रहा है। पूरा सामान ऊपर लाके इन दोनों भैया ने सेट कर दिया था। तो यहाँ पे हमने बॉक्स खुलने वाले लिए थे क्योंकि शिफ्ट करने में आसानी रहती है। और अभी हमारा जो फ्लैट है वो थर्ड फ्लोर पे है, तो इसलिए फिर पूरे बॉक्स होते ना तो ऊपर आने में बहुत प्रॉब्लम होती है। और पूरा ओपन रहता है ना तो फिर एक एक दो दो सामान ले आओ और ऊपर आके सेट कर दो, और फिर कहीं पर शिफ्ट करना रहता है ना तो उसमें भी आसानी रहती है। और इनका ना हर तीन साल बाद कहीं ना कहीं ट्रांसफ़र होता रहता है, तो उसकी वजह से मैं ज़्यादा फर्नीचर इकट्ठा भी नहीं करती हूँ। अभी ना बेड की बहुत ज़्यादा नीड थी, काफ़ी सारे कपड़े हो गए, कहीं पे भी रहो ना तो फिर ये तो सब इकट्ठा हो ही जाता है सामान, तो इस वजह से बेड भी लेना पड़ा और ड्रेसिंग लेनी पड़ी क्योंकि गुनगुन ना आजकल बहुत शैतानी करने लगी है, सारा सामान तोड़ फोड़ कर देती है, ऑयल फैला देती है, कुछ भी उसके हाथ पड़ जाए लिपस्टिक वगैरह सब कुछ तोड़ ताड़ के फेंक देती है। तो यहाँ पे हमारा बेड सेट हो गया था और गुनगुन तो जब से ड्रेसिंग आई है ना उसी के सामने खड़ी हुई है क्योंकि इसका एक दांत हिल रहा है, तो बार बार उसको पकड़ पकड़ के शीशे में देख रही है, निकालने की कोशिश कर रही है उसको। और देखो अब रूम थोड़ा सा हाँ लग रहा है कि ये बेडरूम है, वरना बेड रेस्ट पड़े रहते थे ना तो ऐसा लगता था कि बस चार पाँच दिन के लिए ही रहने के लिए हम यहाँ पे आए हुए हैं। तो शाम को फिर गुनू का ट्यूशन का टाइम हो गया था तो मैंने उसको ट्यूशन छोड़ दिया था और मैं कर रही थी यहाँ पे पूजा की तैयारी। तो अभी मैं बना रही हूँ तीन सौ पैंसठ बाती का दीपक। तो मैंने सोचा चलो आपके साथ में भी शेयर कर देती हूँ कि मैं कैसे बनाती हूँ।
तो देखिए मैं यहाँ पे ना तीन सौ पैंसठ बाती बना रही हूँ कलावे से। वैसे तो बाती बनी हुई भी मिलती हैं, आप वो भी ले सकते हैं अगर आप चलाना चाहें तो। बट मैं तो कलावे से ही बना रही थी तो मेरे कलावे में ना छः धागे थे तो एक धागे को एक बाती मानना है तो उसी के हिसाब से मैं यहाँ पे बना रही थी। तो मैंने ऐसे टेन टेन राउंड के अपने ऐसे हाथ में तीन सेट बनाए थे। बीच बीच में से मैं उनको कट कर दूँगी तो ये तीन सौ साठ मुझे मिल जाएँगे, पाँच धागे फिर मैं इसमें अलग से ऐड करूँगी। तो ये हमारी बाती बनके तैयार हो गई है। आप चाहें तो उसको मिट्टी की दीपक में जला सकते हैं या फिर आटे का दीपक बना के जला सकते हैं या फिर गोले का दीपक बना के जला सकते हैं। तो मैं यहाँ पे गोले का दीपक बना रही थी। तो गोले को इस तरह से बीच में से कट कर लेना है और उसमें घी डाल के इस तरह से बाती लगा देनी है। तो यहाँ पे मैंने पूजा की थाली तैयार कर दी थी। पाँच बजे गुनगुन की छुट्टी हो जाती है तो फिर वहीं से वहीं मैं उसको पार्क ले जाती हूँ, क्योंकि फिर ऊपर लेके आने में और फिर नीचे जाओ ना तब तक तो अंधेरा ही हो जाता है। तो फिर वहीं से वहीं मैं उसको झूला वूला झुला लाती हूँ, स्लाइड व्लाइड करा के दुकान पे जाके दूध वूध लेके जो भी सामान मुझे लेके आना है वो लेकर के मैं तब आती हूँ ऊपर। और गुनगुन को देखो ऊपर आती ना, इसने फिर से शैतानियाँ स्टार्ट कर दी। ये ड्रेसिंग ना मैंने मेन तो इसी की वजह से ली है, क्योंकि आजकल ना मेरा सामान बहुत तोड़ फोड़ रही है और देखो अभी भी उसी के चक्कर में लगी हुई है कि इसको किस तरह से मैं उतारूँ। तो अभी शाम हो गई थी तो मैंने अपने मंदिर में यहाँ पे दीपक जला दिया है। अभी मैं जा रही हूँ मंदिर में तीन सौ पैंसठ बाती का दीपक जलाने। इस दीपक को जलाया था मैंने पीपल के पेड़ के नीचे, जो कि मंदिर में ही है, मंदिर के पार्क में। आप चाहें तो उसको पीपल के पेड़ के नीचे जलाएँ या फिर गूलर के नीचे जलाएँ या आंवले के या फिर बेलपत्र के या तुलसा जी के पास भी आप इसको जला सकते हैं। जहाँ पे भी जलाएँगे वहीं पे इसकी पूजा होगी। घर आके फिर मैंने बनाई थी खीर और कचौड़ियाँ। तो चलिए फिर इस वीडियो का यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर न्यू है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे ना मैं एक एक कचौड़ी ही सेक रही थी बिल्कुल लो फ्लेम पे, क्योंकि जितने लो फ्लेम पे कचौड़ी सिकेगी ना धीरे धीरे उतनी ही ज़्यादा टेस्टी और खस्ता बनेगी। तो यहाँ पे जैसे कचौड़ी सिकती जा रही थी एक एक करके मैं देती जा रही थी।